अगर आप शॉर्ट टर्म के लिए इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो कौन सी इन्वेस्टमेंट सबसे बढ़िया रहेगी शॉर्ट टर्म के लिए, जानेंगे इस वीडियो में। दोस्तों, हमने अक्सर जब इन्वेस्टमेंट के बारे में बात करी है तो हमारे पास ना तीन मोड्स होते हैं। एक मोड होता है which is the emergency fund mode. तो जो भी आपकी जरूरतें हैं, जो भी आपके ईएमआई है, रेंट है, खाने, बिजली, पीने का खर्चा है, that has to be at least six months and ideally twelve months. ये आपको कहां रखना चाहिए? इस पैसे को आप आराम से एक एफडी में करा सकते हैं। <gasps> Ankur warikoo ने एफडी सजेस्ट करी, बट इमरजेंसी फंड आराम से एक एफडी में जा सकता है। सेविंग्स बैंक में रख, मत रखिएगा क्योंकि दो या तीन परसेंट ही मिलेगा, so that is not ideal. And then is the long term investment. Long term investment होती है जो आप अपने बिग एक्सपेंसेस के लिए जो जिंदगी में होते हैं उसके लिए करते हैं। अकॉर्डिंग टू मी, एंड हम इसके बारे में अक्सर बात कर चुके हैं, the best way to invest will be the stock market, because that is where जो आपकी चॉपिनेस होती है ना, कभी ऊपर कभी नीचे, कभी ऊपर कभी नीचे, वो on an average long term के लिए इवन आउट हो जाती है। But these two do not take into account एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कैटेगरी ऑफ इन्वेस्टमेंट जिसके बारे में ज्यादा बात नहीं होती, and that is the medium term investment. फर्ज करिए कि आप बीस से पच्चीस साल के हैं and you have started investing, लेकिन आपको पता है कि अराउंड अट्ठाईस उनतीस साल के करीब करीब आपको शादी करनी है एंड आप अपने पैसे से खर्च करना चाहते हैं, या आप अराउंड बीस या पच्चीस साल के हैं, आप चाहते हैं कि अराउंड अट्ठाईस उनतीस साल पे आप एक एमबीए प्रोग्राम करें तो आप उसके लिए इन्वेस्ट करना चाहते हैं, या आप एक अच्छी गाड़ी के लिए इन्वेस्ट करना चाहते हैं। अब अगर आप कभी भी एक से दो, तीन, चार साल के इन्वेस्टमेंट को देखेंगे तो Fixed Deposit में पैसा डालना तो पैसे जलाना हो गया, क्योंकि ओ Ankur warikoo वापस अपने एंटी एफडी मोड में, <laughs> बट Fixed Deposit में पैसा डालना तो पैसे जलाना हो गया, वो इन्फ्लेशन को बीट ही नहीं कर सकता। स्टॉक मार्केट अनप्रेडिक्टेबल। अभी ये वीडियो मैंने अट्ठाईस फरवरी, अट्ठाईस फरवरी, अट्ठाईस फरवरी दो हज़ार बाईस को बनाया है, तो मार्केट काफी डाउन जा चुके हैं। इनफैक्ट कभी ऊपर जाती है कभी नीचे जाती है, तो दो परसेंट नीचे, एक परसेंट ऊपर, फिर कहीं एक परसेंट नीचे, फिर एक परसेंट ऊपर। So it's quite choppy and that means कि आपको नहीं पता, which I can tell you by the way historically, दो से तीन साल चार साल में अगर आप स्टॉक मार्केट में पैसा डालते हैं तो it's quite likely कि वो बहुत अनप्रेडिक्टेबल रिटर्न्स आपको देगा। So what you want is predictability, what you want is good returns, inflation को तो बीट करना ही है। You also want an asset जहां रिस्क जो है वो मैनेज्ड या मेंटेन्ड होता है।
That is why there is an asset class called corporate bonds. And corporate bonds is a smart way for you to take care of all these three things. वो आपको एक short term investment strategy दे सकता है जिसके थ्रू आप एक से चार साल तक इन्वेस्ट कर सकते हैं। प्रेडिक्टेबल रिटर्न्स दे सकता है क्योंकि these are fixed income, इसके बारे में मैं अभी आपको बताऊंगा। एंड अगर अगर आपने सही से कॉर्पोरेट बॉन्ड चूज किया then you can also do a good job of mitigating या बैलेंसिंग द रिस्क. इन सब चीजों के बारे में आइए जानते हैं। This video is sponsored by Wint, जिसके बारे में मैं बात करूंगा। Wint एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसने पहली बार हिंदुस्तान में रिटेल इन्वेस्टर्स, आप और मैं, उन लोगों के लिए कॉर्पोरेट बॉन्ड लाया है in a manner that takes care of all of these things things that we have spoken about. सबसे पहले कॉर्पोरेट बॉन्ड क्या होते हैं? तो फर्ज करिए कि मैं एक कंपनी, मैं क्या करूंगा, फर्ज करिए रिलायंस पैसे रेज करना चाहता है, तो रिलायंस के पास एक कोई बड़ा सा प्रोजेक्ट आया है और वो हजार करोड़ रेज करना चाहता है। अब रिलायंस के पास दो ऑप्शन है, या तो वो अपने जो स्टॉक्स हैं उसको बेच के हजार करोड़ जनरेट करे या रेज करे, लेकिन उसके लिए उसको नए स्टॉक्स इशू करने पड़ेंगे, राइट? क्योंकि जब स्टॉक स्टॉक मार्केट में लिस्ट हो जाते हैं तो उसका ओनर कोई और बन जाता है। Not always easy, and at the end of it आप अपनी कंपनी का ओनरशिप या इक्विटी किसी को दे रहे हैं जो शायद आप नहीं करना चाहते। Then the other way is कि आप लोन ले लें, एंड लोन लेना बहुत बड़ी बड़ी कंपनियों के लिए बहुत ही नॉर्मल सी बात होती है। In fact it's part of their corporate finance strategy. Loan भी आप दो तरीकों से ले सकते हैं, एक कि आप बैंक्स के पास जाएं, और two they issue something called a corporate bond. Simple भाषा में कॉर्पोरेट बॉन्ड क्या होता है? कॉर्पोरेट बॉन्ड एक ऐसी अनाउंसमेंट होती है कि हमें ये पैसे रेज करने हैं, तो जो जो हमें ये पैसे देने के लिए तैयार है उनको हम इस बॉन्ड के यूनिट्स बेचेंगे, जिससे कि दो चीजें होंगी, आप जो भी पैसा देंगे उसका रिटर्न आपको मिलेगा प्रिंसिपल अमाउंट में, मतलब अगर आपने दस हजार रुपए दिए तो वही दस हजार रुपए आपको वापस मिलेंगे क्योंकि वो आपका लोन था, प्लस जो भी आपने पैसे दिए होंगे उस पर आपको इंटरेस्ट भी मिलेगा, जो भी इंटरेस्ट रेट कैलकुलेट होगा। अब फॉर द लॉन्गेस्ट टाइम ये जो कॉर्पोरेट बॉन्ड्स थे ना, ये बहुत बड़े बड़े लोगों तक ही सीमित थे। तो एच एन आईज हो गए, नॉन बैंकिंग इंस्टीट्यूशंस हो गए, क्योंकि इनके साइज बहुत बड़े होते हैं, चालीस करोड़, पचास करोड़, दो सौ करोड़, पांच सौ करोड़। तो वो बोलते हैं यार कितने लोगों को हम ये बॉन्ड देंगे, हमें भी सही मायने में वो लोग चाहिए जो ज्यादा चैं चैं ना करें, ज्यादा कुंकू ना करें, व्हाटएवर द केस, चैं कुंकू। But so far they used to be with the large players itself. But what happened is अब वो धीरे धीरे रिटेल इन्वेस्टर्स तक आना शुरू हो रहे हैं, and Wint has allowed to do that. So what it has done is कि ये जो सारे बॉन्ड्स जो आप और मैं जान भी नहीं पाते थे, now are available for you and me. But what do these bonds do?
ये बॉन्ड एक से दो, तीन, चार साल के अंदर will give you fixed rate of return which is anywhere between nine to eleven percent. तो जो एफडी आपको पाँच परसेंट दे पा रही है, वही बॉन्ड आपको नौ से ग्यारह परसेंट दे सकता है, fixed assured rate of return, and that is over a short period of time, एक, दो, तीन या चार साल। And that is what Wint has brought to us. But it has not come without risks. Risk कौन कौन से हैं, कैसे Wint जैसा एक प्लेटफॉर्म उसको मिटिगेट कर सकता है। सबसे पहला और बड़ा रिस्क Corporate Bond का होता है क्रेडिट रिस्क। क्रेडिट मतलब जो पैसा हमने जो पैसा हमने कंपनी को दिया है वो पैसा हमें वापस ही नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि कंपनी ही बंद हो गई। खुदा ना खास्ता रिलायंस ने हजार करोड़ उठाए, लेकिन फॉर व्हाटएवर रीजन वो प्रोजेक्ट नहीं काम किया, कंपनी डूब गई, व्हाटएवर द केस में भी, तो आपके पैसे हंड्रेड परसेंट से सीधे जीरो परसेंट चले जाते हैं। स्टॉक मार्केट में ये कभी नहीं होगा। स्टॉक मार्केट में ये बहुत ही मुश्किल से होगा कि आपने अगर सौ रुपए का कोई शेयर खरीदा हो तो वो जीरो रुपए का हो जाए, लेकिन इस केस में it instantly goes to zero अगर कंपनी डिफॉल्ट करती है। तो हाउ इज दैट मिटिगेटेड? सबसे पहले जो भी लोन अमाउंट होता है टोटल, फर्ज करिए हजार करोड़, तो हमें कम से कम तो हजार करोड़ के कोलैटरल चाहिए ही होंगे। बट Wint जो भी ये लोन्स चेरी पिक करता है, it has to go through a very very detailed process. तो वो सबसे पहले ये इंश्योर करते हैं कि जितना भी लोन अमाउंट है उसका कम से कम बीस परसेंट, पच्चीस परसेंट ज्यादा हमारे कोलैटरल है। मतलब अगर हजार करोड़ का लोन है तो कम से कम हमारे पास बारह सौ या बारह सौ पचास करोड़ के कोलैटरल होने चाहिए। दैट्स नंबर वन। उन कोलैटरल्स की क्वालिटी भी होनी चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप किसी रिलायंस इंडस्ट्रीज का ही Corporate Bond ले रहे हैं तो जो हजार करोड़ के अगेंस्ट बारह सौ करोड़ के कोलैटरल हैं, उन बारह सौ करोड़ की क्वालिटी क्या है? वो बारह सौ करोड़ के जो एसेट्स रिलायंस ने दिए हैं वो कौन से एसेट है? आर दे डिटर्मिन्ड एसेट्स? मतलब लिटरली एक चेकलिस्ट में उन्होंने बोला है हाँ ये सौ करोड़ की मशीन, ये पांच सौ करोड़ के हमारी कहीं जमीन पड़ी हुई है, व्हाटएवर द केस, तो लिटरली चेक्ड है या एक आश्वासन है कि हमने बारह सौ करोड़ के कोलैटरल दे दिए हैं। अब वो कोलैटरल चेंज होते हैं, कभी ये जमीन थी, कभी वो जमीन डाल दी, कभी वो जमीन डाल दी, and that is a big big quality determination. तो वो कौन आपके लिए कर रहा है एंड वो किस हद तक हो रहा है, that is the credit risk. Second is lack of liquidity. ये बॉन्ड्स जो हैं ये आप बीच में रिडीम नहीं कर सकते। तो खुदा ना खास्ता अगर आपको पैसे की जरूरत पड़ जाए तो यू कैन नॉट से यार मैंने जो पैसे दिए थे ना वो मुझे जितने इंटरेस्ट बन चुका है वापस कर दो। You have to go through the lock in period. इसीलिए Corporate Bonds को प्लीज कभी इमरजेंसी फंड के रूप में मत यूज करिएगा, क्योंकि इमरजेंसी बाय डेफिनेशन एक इमरजेंसी है। It can happen any time and you don't want to be caught without money at that point of time. तो liquidity is the second piece. And third is fraud risk. Fraud risk का मतलब कि जो कंपनी ने बोला था कि ये मेरे कोलैटरल्स हैं, क्या वो वाकई में कोलैटरल्स हैं कि उन्होंने झूठ बोल दिया कि हाँ हमारी ये 500 करोड़ की जमीन है, लेकिन जमीन, लेकिन वो जमीन थी ही नहीं। So that again has to be something that you rely on to do the due diligence and the quality check. ये तीनों चीजें, which is credit risk, liquidity and third fraud risk, ये सारी चीजें Wint की टीम इंश्योर करती है before they list any such bond on their platform. ये काम कैसे करता है and why this is a great short term investment to make, आइए उसको देखते हैं। तो कोई भी ऐसा प्लेटफॉर्म Wint जैसा जो ये इंश्योर करता है कि ये Corporate Bonds आपके लिए अवेलेबल हैं, ये इंश्योर करता है कि वो सारे क्वालिटी चेक्स जो जरूरी हैं आपको before you buy into a corporate bond वो सब हो चुके हैं, and 100% transparency and visibility है कि आप कितने रिटर्न्स कमा रहे हैं, वो पैसा कैसे फ्लो करेगा और क्यों आपको इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए, is something that you would want from the platform that you buy a corporate bond from. अगर आप ये सारी चीजें कर पाते हैं और कोई भी ऐसा प्लेटफॉर्म है Wint जैसा जो ये प्रोवाइड करता है, then what you essentially have is a great way to make short term investments. आपकी इमरजेंसी फंड तो आपने एफडी में डाल दी है, आपकी लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट्स स्टॉक में है, लेकिन फॉर द शॉर्ट टर्म जो भी आपकी फैमिली रिक्वायरमेंट्स हैं, लाइफ रिक्वायरमेंट्स हैं, डिजायर्स हैं, उसको पूरा करने के लिए 9 टू 11% अगर आपको साल के मिल रहे हैं तो over a 1 2 3 4 year period that is a phenomenal way to park your money. And of course सारा वहां नहीं डालिएगा, थोड़ा सा इन डेट या Corporate Bonds, थोड़ा सा in equity, so that you get a nice happy mix, but it is a brilliant way for you to take a short term bet. So to give you a sense कि ये कैसे काम करता है, I am going to use Wint as an example. जैसे कि ये है, this was in February 2022 and the way it was done is कि आप मिनिमम इन्वेस्टमेंट दस हजार रुपए की कर सकते हैं। जो फंड साइज है या बॉन्ड साइज है वो 40 करोड़ का है, मतलब 40 करोड़ का लोन उठाया जा रहा है। कोलैटरल जो है वो 1.2 टाइम्स है, मतलब इस 48, सॉरी, इस 40 करोड़ के लोन के अगेंस्ट 48 करोड़ के हमारे को कोलैटरल्स मिले हुए हैं, which is something that has been insured. And collateral है क्या? These are personal loans that have been given to salaried people. लेकिन क्योंकि ये क्रेडिट रिस्क इतना इंपॉर्टेंट रिस्क है, it is a great strategy अगर आपका ये रिस्क धीरे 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 मिटिगेट होता रहे। And that is where I love what Wint team came up with. It is called amortized payments या एमोर्टाइज्ड Corporate Bonds. ये कैसे काम करते हैं देखते हैं। तो ये एक साल का Corporate Bond है, विच इज ग्रेट, लेकिन द बेस्ट थिंग इज कि हर 4 महीने में आपको 1/3 ऑफ योर प्रिंसिपल अमाउंट वापस मिलेगा। इसका क्या मतलब है? फर्ज करिए आपने 30,000 रुपए इन्वेस्ट करे हैं, तो हर चार महीने के बाद आपको दस हजार रुपए वापस मिलेंगे, प्लस जितना भी इंटरेस्ट उनके पैसे का बन चुका होगा वो मिलेगा। तो फॉर एग्जाम्पल पहले चार महीने आप पूरे के पूरे तीस हजार पे इंटरेस्ट कमाएंगे एंड चार महीने के बाद आपको दस हजार रुपए which is one third of तीस हजार प्लस जो भी इंटरेस्ट है वो वापस मिलेगा। फिर आठवें महीने में बीस हजार रुपए जो बच गए थे उस पर आपने कितना इंटरेस्ट कमाया वो मिलेगा, प्लस दस हजार रुपए और which is one third of thirty thousand. And then फिर आखिरी बारहवें महीने पे आपको जितना भी दस हजार रुपए पे इंटरेस्ट जो कि बच गया था वो प्लस दस हजार रुपए एज योर प्रिंसिपल वो वापस मिलेगा, प्रिंसिपल <laughs> जो वापस मिलेगा। तो एक लाख बीस हजार रुपए इसको देखने के लिए हमने बारह यूनिट लिए क्योंकि एक यूनिट जो है वो करीब दस हजार रुपए का है एंड साल के एंड पे हमें मिले करीब एक लाख उनतीस हजार रुपए, which translates into eleven and half percent. ये सब कुछ इंक्लूडेड है। इस साढ़े ग्यारह परसेंट में आपको किसी को और कुछ नहीं देना पड़ेगा, इसमें Wint की फीस इंक्लूडेड है, सब कुछ। The only thing you have to do is pay tax on the interest that you have earned, जो कि टैक्स स्लैब के हिसाब से ही होता है। तो साल के एंड पे जब भी आप अपना इनकम टैक्स फाइल कर रहे होंगे आप वो ऑफ कोर्स क्लेम कर सकते हैं। एंड आपको हर महीने करीब करीब चालीस हजार रुपए which is one third of that amount वापस मिलेगा हर चार महीने, सॉरी। तो at the end of the twelfth month आपको अपना पूरा प्रिंसिपल वापस plus interest. Now why is this better? It may seem like अरे यार इससे तो इंटरेस्ट कम हो गया। नहीं, it is actually safeguarding your interest क्योंकि क्रेडिट रिस्क एक पॉसिबिलिटी है। जैसे जैसे आप अपने प्रिंसिपल अमाउंट को कम कर रहे हैं आप अपना क्रेडिट रिस्क भी रिड्यूस कर रहे हैं, क्योंकि एक साल के Corporate Bond में भी अगर ग्यारहवें महीने पे भी डिफॉल्ट हो जाता है आपका पूरा पैसा चला जाएगा। That is not something that you want. Wint के प्लेटफॉर्म की थोड़ी और खासियत जैसे दिखाऊं अगर तो ब्रीफ अंडरस्टैंडिंग है तो वो क्लियरली बताएगा कि आपका जो ये 40 करोड़ का लोन है ये पर्सनल लोन से बैक्ड है, 1.2 टाइम्स है। रिस्क कौन कौन से हैं तो जैसे मैंने बताया क्रेडिट रिस्क है, लिक्विडिटी रिस्क है, फ्रॉड रिस्क है। आप कभी भी ये सारी समरी है, कितने दिनों के लिए ये लोन है, 40 करोड़ का है, क्या कोलैटरल है, कैसे कैसे उसका इनकम ये प्रिंसिपल रीपेमेंट पे होगा। आ, आप किसी भी पॉइंट पे ये पूरा डॉक्यूमेंट पढ़ सकते हैं which has been generated by a third party. ये था एक साल का। अगर इसी चीज को हम एक्सटेंड करना चाहें, तीन चार साल तक करना चाहें, तो ये एक और एग्जांपल है इंडिया शेल्टर। ये 52 करोड़ का लोन है एंड इसमें प्रॉपर्टी लोन्स हैं 1.15x, मतलब 15% ज्यादा प्रॉपर्टी लोन्स हैं फॉर दैट 52 करोड़ का लोन। इसको आप करने के लिए वेट लिस्ट कर सकते हैं, लेकिन ये तीन या चार साल का Corporate Bond है। तो अगर एक हज़ार रुपए का यूनिट है, अगर हम 10 यूनिट मतलब दस हज़ार रुपए डालना चाहते हैं तो at the end of three years हमें उस दस हज़ार के मिलेंगे बारह हज़ार सात सौ नब्बे रुपए। अगर हम ये चार साल तक डालते हैं तो इसी तीन हज़ार दस हज़ार के हमें मिलेंगे तेरह हज़ार आठ सौ साठ रुपए। इसी को अगर आप एक लाख रुपए कर देंगे, then you will start to see massive differences. एक लाख जो है वो आपके एक लाख करीब चालीस हजार रुपये हो जाएंगे चार साल के बाद, और अगर आप तीन साल के लिए लेते हैं तो ये हो जाएगा एक लाख अट्ठाईस हजार रुपये। मेरी एडवाइस ये रहेगी कि दस बीस हजार रुपए के लिए मत करिए। अगर आपके पास एक लाख या पचास हजार से एक लाख तक का एक अमाउंट है, देन इन्वेस्ट इन दैट, क्योंकि वो over a period of three to four years एक मीनिंगफुल सम बन जाता है। It helps you get to that objective that you had planned for yourself, and it also ensures कि आपकी जो प्रेडिक्टेबल इनकम है that is something that is taken care of. I hope this was useful. अगर आप Wint चेकआउट करना चाहते हैं तो पिन कमेंट और डिस्क्रिप्शन में वो लिंक है which you can use to check it out. अगर कोई भी कॉर्पोरेट बॉन्ड अभी लाइव नहीं है तो आप उनकी वेट लिस्ट ज्वाइन कर सकते हैं। This is something that I am actively invested in. I am not just an investor in Wint as a company but also Wint as a investor in corporate bonds. और मुझे लगा कि ये एक ऐसा तरीका है आपके शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट्स को करने का, which is something that I would strongly recommend. Risk please हमेशा हमेशा अवेयर होके ही ये इन्वेस्टमेंट करिएगा, because it is not risk free. There is risk, but Wint की टीम क्वालिटी चेक्स इतने अच्छे से कर रही है that at least my risk is mitigated in my head, and I hope yours is too. Ankur Warikoo signing off. My first book, Do Epic Shit, is now out. I would love for you to buy a copy of Do Epic Shit on Amazon dot in.